हेलो फ्रेंड्स तो चलिए बनाते हैं घर में बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से नारियल का तेल। नारियल का तेल लगाना या फिर यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए। लेकिन मार्केट में जो है केमिकल मिला होता है, लेकिन हम घर में बनाएँगे बहुत आसान तरीके से। तो यहाँ पर इसे बनाने के लिए हम दो नारियल ले लिए हैं। नारियल जो है, अब हमने यहाँ पर वाटर वाला लिया है। उसमें तीन आइस होते हैं, जिसमें एक आइस जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। जैसे आप नाइफ से इस तरह से निकालेंगे तो ये बहुत अच्छे से इसमें छेद हो जाएगी। आप देख सकते हैं इस तरह से आप इसमें छेद कर सकते हैं और एक ग्लास में इसे बढ़िया से इसका पानी निकाल सकते हैं। देखिए बहुत आसान है ये ट्रिक, बहुत आसान है। आप इस तरह से नारियल का सारा पानी इसमें निकाल सकते हैं। तो बस हमें क्या करना है, नारियल को इस तरह ग्लास में रख देना है ताकि इसका पानी जो है अच्छे से निकल निकल जाए। ऐसे हम क्या करेंगे, इस नारियल को फोड़ लेंगे। ये दूसरा नारियल का हम पानी निकाल लिए हैं और इसको हम फोड़ लेंगे। तो ये हम किसी बड़े मतलब भारी चीज़ से इसे फोड़ लेते हैं। तो लीजिए नारियल जो है हमारा फूट करके हो गया है तैयार, फूट गया है। ये देखिए अब इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसका भी पानी जो है निकल गया है। आप इस पानी का यूज़ कर सकते हो या आप पी सकते हो या फिर आप इस पानी को जूस में यूज़ कर सकते हैं। तो बस अब हमें क्या करना है, इस नारियल के सारे मतलब हमें निकाल लेना है सारे नारियल को इस तरह से। बहुत आसान तरीके से निकल जाता है। आप थोड़ा सा क्या करें, अगर निकालने में टफ हो या फिर दिक्कत हो रही हो तो आप थोड़ा थोड़ा इसे हल्का हल्का सा इसे किसी बड़े चीज़ से ठोंक लें, फिर इस तरह से निकाल लें। बहुत आसान तरीके से निकल जाता है, आप देख सकते हैं। तो ऐसे हमें सारे नारियल को निकाल लेना है, फिर वॉश कर लेना है। ये देखिए हमने सारे निकाल कर तैयार कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, इसके छोटे छोटे टुकड़े कट कर लेना है। तो एक साइड के हम छोटे छोटे बारीक टुकड़े कट कर लेंगे। इसे इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे, इसका बात का हम ध्यान रखेंगे। तो ऐसे हम काट लेते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमें सपोर्ट ज़रूर करिए। तो यहाँ पर क्या करना है, हमें मिक्सी का जार लेना है। तो नारियल के जितने हमने टुकड़े कट किए हैं बस वो डाल देना है मिक्सी के जार में। तो यहाँ पर जार हम बड़ा सा लिए हैं और सारा इस तरह से ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। तो पीसने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि गरी जो है हार्ड होता है पीसने में, तो इसे थोड़ा थोड़ा ही हम पीसेंगे। तो ये देखिए जो गरी है हमारा बढ़िया से पीस हो के तैयार हो गया है। अब यहाँ पर हमने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, भगोना ले लें आप या फिर आप कोई और बर्तन ले लें। इसमें ऐड करें कॉटन का कपड़ा लगा दें इस तरह से और जितना भी ये नारियल का पेस्ट तैयार किया था इसे हम छान लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सारा पेस्ट डाल देंगे। ये प्रोसेस हमें तीन बार करना है इस तरह से। एक बार छान लेंगे इस तरह से, फिर इसके जो गुच्छे हैं उसको फिर हम वापस से मिक्सी के जार में डालेंगे। इसे हमें तीन बार पीसना है। तो पहले बार में बहुत गाढ़ा जो है दूध इसका निकलेगा। ये देखिए आप देख सकते हैं, पहली बार में ये काफ़ी गाढ़ा निकलेगा। जैसे जैसे आप जितनी बार इसको अच्छे से पानी डालकर पीसेंगे इतनी ही बार ये लाइट होगा। तो यहाँ पर हम तीन बार इसे तीन से चार बार बढ़िया से वापस से मिक्सी के जार में डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। वही जो सेम प्रोसेस करना है हमें जो हमने पहली बार में किया है। बार बार हमें इसमें पानी डालना है, करीब तीन से चार बार इसे हमें पीसना है। तो यहाँ देखिए वापस से हमने वही छिलके मतलब गुच्छे जो हैं डाल दिए हैं नारियल का और इसे हम तीन बार पीस लिया, मतलब तीन बार हमने पीसा है अच्छे से, इसका जो दूध है अच्छे से निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको रख देना फ्रिज में ओवरनाइट। आप पहले बनाने पहले फ्रिज में इसे फ्रीज़ कर दें। अब यहाँ पर जो हमारे जो गरी के बुरादे हैं बन के हो गए हैं तैयार। अब इसको क्या करना है आपको, इसे आप एक थाली में रख लीजिए। इसको वे फेंकिए मत, वेस्ट मत करिए। आप इससे ना मिठाई बना सकते हो, जैसे मिठाई आप बना सकते हो या फिर बर्फ़ी वगैरह जमा सकते हो और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। जैसे हम गरी देसी कोकोनट ख़रीदते हैं ना, बस वैसे ही रहेगा। बस आपको थोड़ा सा इसको पंखे में सुखा लेना है, इससे आपका जो ये नारियल है ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पर एक दिन बाद जो है हमारा मलाई बढ़िया से जम गई है। जैसे हम फ्रिज में दूध फ्रीज़ कर देते हैं, मतलब रख देते हैं, तो मलाई ऊपर ऊपर जम जाती है, तो बस ऐसे ही ये भी जम गया है दूध। तो इसका ऊपर का जो मलाई है हम इस तरह से निकाल लेंगे स्पून की हेल्प से, बहुत ही हल्के हाथों से निकालेंगे, जैसे हम मलाई निकालते हैं बस वैसे ही। तो देखिए पानी जो है नीचे जो है पानी आप देख सकते हैं, जितना पानी था वो नीचे रह गया है, जितना हमने पानी यूज़ किया था यहाँ पर। तो सारा मलाई हम इस तरह से एक मतलब बर्तन में हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हम कढ़ाई में निकाल रहे हैं, तो बहुत ही आसान तरीके से निकालेंगे ताकि ये फटे ना, मतलब पानी में मिक्स ना हो। तो ये देखिए हमने सारा निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो इसे हमें चलिए गैस पे चढ़ा देते हैं। तो यहाँ पर मलाई हमारी इतनी निकल गई है और इसका जो पानी है आप फेंके नहीं, आप इसका पानी यूज़ कर सकते हो ग्रेवी में, सब्जी के ग्रेवी में, दाल बना रहे हो तो दाल में यूज़ कर सकते हो। पानी इसका बहुत ही हेल्दी है और आप इसे जूस वगैरह बना रहे हो तो उस पानी को यूज़ कर सकते हो। बस इसकी मलाई हमें गैस पे चढ़ा देनी है। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे। तो ये जैसे जैसे पकेगा ना तो ये पहले फट जाएगा, जैसे दूध फटता नहीं है बस उसी तरह से तो ये देखिए, ये फटना इसका स्टार्ट हो गया है। जैसे हम घी बनाते हैं ना, बस वैसे ही इसको हमें बनाना है। तो यहाँ पर देखिए, फटना स्टार्ट हो गया है। इसे पकाने में कम से कम 20 से 25 मिनट लगे हैं मीडियम फ्लेम में। तो लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे। ये देखिए, इसका कलर देखिए चेंज हो गया है और इसे हम जितना पकाएंगे उतना ही ऑयल इसमें निकल के तैयार होगा। तो बस ऐसे चलाते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर पर। तो ये देखिए, हमारा जो तेल है इतना सारा निकल के तैयार हो गया है। दो कोकोनट में मार्केट में आप जाने लेने जाते हो ढाई सौ तीन सौ का मिलता है और वो शुद्धता से नहीं बना होता, केमिकल होता है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद छान लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितना सारा ऑयल जो है बन के तैयार हो गया है सिर्फ और सिर्फ दो नारियल में। आप इस तरह से घर में शुद्धता से मतलब तेल बना सकते हो नारियल का बहुत आसान तरीके से, और अपने फेस में अप्लाई करिए या हेयर के लिए अप्लाई करिए, बहुत ही यूज़फुल है। आप इसे कांच के जार में भर के रख सकते हो। तो कैसी लगी वीडियो, अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ट्राई ज़रूर करिएगा।